अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, Kitchen With Seemab में welcome. अल्लाह ताला के फज़ल करम से आप ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपके साथ keema macaroni बनाने की रेसिपी शेयर करूंगी। keema macaroni बहुत ही मज़े की बनने वाली है, बच्चों को तो खुसूसन बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी ये रेसिपी। जो बच्चे कीमा नहीं शौक़ से खाते उनको keema macaroni बनाकर दें और वो फिर वो शौक़ से खाएंगे keema macaroni. तो टाइम वेस्ट किए बगैर ही हम चलते हैं रेसिपी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैकरोनी को बॉयल करने के लिए बर्तन में मैंने एक लीटर पानी का डाला है। एक लीटर पानी डालकर फ्लेम को हाई पर रखा हुआ है ताकि पानी अच्छे से जल्दी से उबल जाए। अब साथ ही नमक का हाफ टेबल स्पून शामिल कर लेते हैं और वन टेबल स्पून ऑयल शामिल कर लेंगे। ऑयल आपने इसी पॉइंट पे डालना है ताकि मकरोनी जो है अच्छे से बॉयल हो और आपस में जुड़े ना। पानी को एक बॉयल आने के बाद अब इसमें शामिल कर लेंगे चार सौ ग्राम मकरोनी है। छः से सात मिनट तक मकरोनी को मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे ताकि अच्छे से मकरोनी हमारी पक जाए। जब मकरोनी गल जाए, ट्रांसपेरेंट हो जाए, इसका कलर चेंज हो जाए तो इसको उतार लें। ये देखें मकरोनी गल चुकी है, इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब इसको उतार लेंगे और छलनी में छान कर वन टेबल स्पून ऑयल का डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। इस पॉइंट पर ऑयल डालना ज़रूरी है। एक दो घंटा इस तरह मकरोनी पड़ी रहेगी लेकिन जुड़ेगी नहीं आपस में। अच्छे से आपने इसको मिक्स कर लेना है। अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। बर्तन में मैंने वन थर्ड कप ऑयल का लिया है। फ्लेम मैंने मीडियम पर रखा हुआ है और इसमें टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल कर लेना है। इसको दो से तीन मिनट तक भूनना है। अदरक लहसुन की जब अच्छे से खुशबू आने लगे तो इसमें हाफ़ के जी मैंने कीमा शामिल कर लिया है। अदरक लहसुन डालना ज़रूरी है, इससे ये होगा कि कीमे की स्मेल ख़त्म हो जाएगी, इसलिए आपने अदरक लहसुन का इस्तेमाल ज़रूर करना है। एक से दो मिनट भूनने के बाद जब कीमे का कलर चेंज हो जाए तो इसमें शामिल कर लें वन टीस्पून सुरख मिर्चें और हाफ़ टेबल स्पून नमक का। नमक आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं नमक। फ्लेम को लो पे कर दिया है और कीमे को आठ से दस मिनट के लिए कवर करके रख दें ताकि कीमा हमारा अच्छे से गल जाए। इसी पानी में जो कीमे ने छोड़ा है इसी में इसको गला लेंगे। ये देखिए कीमा हमारा अच्छे से गल गया है। आप इसमें शामिल कर लेते हैं बॉयल की हुई मकरोनी और मिक्स कर लेंगे।
अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें शामिल कर लेंगे थ्री टेबल स्पून सिरका, टू टेबल स्पून चिली सॉस शामिल कर लेंगे और सोया सॉस शामिल कर लेंगे टू टेबल स्पून और अच्छे से इनको मिक्स कर लेना है। सॉसेस से बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही फ्लेवरफुल मकरोनी बनेगी। और अब इसमें शामिल कर लेते हैं वन थर्ड कप केचप की। अगर आपने मकरोनी को मज़ीद स्पाइसी बनाना है तो आप हाफ कप केचप का शामिल कर लें। अच्छे से मिक्स करने के बाद छोटे साइज़ में क्यूब्स में कटी हुई प्याज ली है मैंने, इसको शामिल कर लेंगे। छोटे साइज़ का क्यूब्स में कटा हुआ टमाटर शामिल कर लेंगे। जो आपको वेजिटेबल पसंद हो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। वेजिटेबल को कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैकरोनी को पाँच मिनट के लिए कवर करके रख दें ताकि प्याज और टमाटर भी अच्छे से गल जाए और मैकरोनी के अंदर फ्लेवर भी मसाले का अच्छे से चला जाए। पाँच मिनट के बाद मकरोनी हमारी रेडी हो गई है। इसको मिक्स करेंगे। इसको डिश आउट करूँगी। ये देखें कितनी मज़े की मकरोनी बनी है। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह keema macaroni बहुत ही मज़े की बनी है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंजॉय कीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।